श्रीशिवायनमस्तूभ्यम हर हर महादेव। रक्षाबंधन जैसे ही आता है तो सभी भाई और बहनों के बीच में प्रेम देखने को मिलता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब आप अपने भाई की कलाई पे राखी यानी रक्षा सूत्र बांधेंगे तब आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है जिनसे कि उनके जीवन में सारी परेशानियां, कभी कोई दिक्कत ना हो, उनका घर पूरे खुशियों से भरा रहे और उनकी लंबी आयु के लिए आपको कामना करनी पड़ेगी। एक छोटा सा उपाय करना है आपको कि जब आप अपने भाई की रक्षा सूत्र बांधेंगे, राखी बांधेंगे, तब उनके हाथ में एक श्रीफल होना चाहिए। श्रीफल यानी कि पानी से भरा हुआ नारियल उनके हाथ में होना चाहिए और भाई का यह कर्तव्य होगा कि वो अपने बहन के लिए उस श्रीफल के साथ साथ अपने हाथ में कुछ दक्षिणा अपने तौर पे रख ले, जितना भी उनका श्रद्धा हो। इससे क्या होता है कि आप दोनों यानी भाई और बहन के घर परिवार पूरा खुशी से भरा रहता है, सुखी संपन्न रहता है। और आप लोगों को पता भी होगा कि श्रीफल जो है कार्तिकेय भगवान का स्वरूप है। तो ऐसा करने से आपके जीवन की, आपके भाई की लंबी उम्र के लिए आपको ये छोटा सा उपाय जरूर करना है। आशा करता हूं कि दी गई जानकारी आप लोगों को उपयोगी लगी हो और आप सभी भाई और बहनों को हमारे संस्कृति की तरफ से रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं।